स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी की कंस्ट्रक्शन करनी है, जिसमें गिवन है कि चारों साइड जो है वो इक्वल है 4.5 सेंटीमीटर है और जो डायगोनल है वो 6 सेंटीमीटर का है। तो ये मैंने रफ स्केच बनाई है और हमारी जो क्वाड्रिलेटरल वो इसी तरह की बनेगी। हम डायगोनल से स्टार्ट करेंगे, डायगोनल ड्रॉ करेंगे ए सी सिक्स सेंटीमीटर और उस डायगोनल से ऊपर की तरफ को एक ट्रायंगल ड्रॉ कर देंगे और वैसे ही नीचे की तरफ को एक ट्रायंगल ड्रॉ कर देंगे। तो सबसे पहले मैं डायगोनल ड्रॉ करूंगा सिक्स सेंटीमीटर का। तो ये सिक्स सेंटीमीटर का डायगोनल हो गया, जिसका नाम मैंने ए सी रखा, सिक्स सेंटीमीटर। अब मुझे जो साइड्स ड्रॉ करनी है वो 4.5 है और चारों 4.5 है, तो मैंने एक ही बार में 4.5 सेंटीमीटर की आर्क, जो आर्क है वो ओपन कर ली है कंपास से। तो ए से स्टार्ट करूंगा मैं, ए से मैंने एक आर्क ड्रॉ कर ली 4.5 सेंटीमीटर की है। इसी तरह से अब बिना डिस्टर्ब किए बी से भी मैंने आर्क ड्रॉ कर ली, तो इस पॉइंट पे आर्क मिल रही है। ये पॉइंट जहाँ पे दोनों आर्क मिलेगी वो पॉइंट हो गया बी, तो मैंने इसको ड्रॉ कर लिया ए बी को और बी सी को। तो अगर आप देख रहे हैं तो ये ऊपर वाली ट्रायंगल बन गई। अब इसको बिना डिस्टर्ब किए सेम मैंने नीचे की तरफ को आर्क ड्रॉ कर ली है, ये सी से और ये ए से हो गई। तो ये मेरी जो क्वाड्रिलेटरल है ये कंप्लीट होने वाली है। ये पॉइंट मुझे डी मिल गया और ये ए को डी से और सी को डी से मैंने मिला दिया। तो ये मेरी quadrilateral A B C D construct हो गई है। उसने कहा कि मैं बी डी, जो डायगोनल बी डी है उसको भी मेजर करना है। तो बी डी को अगर मेजर करो तो ये अप्रोक्सीमेटली 6.9 सेंटीमीटर का आ रहा है। थोड़ा बहुत वेरिएशन आ सकती है, 6.9, 6.8 या 7, ये कंस्ट्रक्शन एरर होती है, थोड़ा बहुत वेरिएशन आ सकती है। तो ये इसका सोल्यूशन है कंस्ट्रक्शन का। Thank you.